हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं एक बहुत ही इजी ब्रेकफास्ट की रेसिपी, बहुत ही ज़्यादा tasty होता है। ये बाहर से बहुत ज़्यादा crispy और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होता है। तो कॉटन सॉफ्ट है अंदर से बिल्कुल। एक बात और है, ये पूरी जो ब्रेकफास्ट की मैंने रेसिपी बनाई है इसमें सिर्फ दो चम्मच ऑयल लगा है। यहाँ पे ज़्यादा ऑयल नहीं लगा है, बहुत ज़्यादा healthy है और tasty है। तो इसके लिए जो हमने सामान लिया है, सबसे पहले एक कप हमने सूजी ली है।
अब इसके अंदर हमने दही डालना है।
सूजी को हमने एक बाउल में डाल लिया है।
एक कप सूजी में आधा कप
कप दही का हम डाल लेते हैं और इसे अब हमने मिक्स करना है। अब इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डाल लेते हैं। नमक डालने के बाद हमने थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स करना है। आधा कप हमने पानी भी ले लिया है। आधा कप पानी इसके अंदर डाल दिया है, आधा कप दही डाल दिया है एक कप सूजी के अंदर। अब इसे हम थोड़ा सा मिक्स करेंगे। पहले मिक्स करके इसका जो टेक्सचर देख लेते हैं, इसमें पानी की और कितनी ज़रूरत पड़ेगी। ये देखिए, ये इस तरह का हो गया है, ये मुझे ठीक लग रहा है, लेकिन थोड़ा सा पानी इसमें और डाल देते हैं क्योंकि सूजी ने अभी फूलना है। यहाँ पे थोड़ा सा पानी मैंने और डाल दिया है और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। ये देख सकते हैं आप, ये जैसे हमारा डोसे का बैटर होता है उस तरह का बन गया है, लेकिन अभी सूजी ने फूलना है तो इसमें और भी ज़्यादा थिकनेस आ जाएगी। इसे ढक कर रख देते हैं थोड़ी देर के लिए। यहाँ पे पैन में मैंने एक चम्मच ऑयल का डाला है, गैस जला लिया है और यहाँ पे ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। इसके अंदर हमने सरसों के दाने डाल दिए हैं एक चम्मच। जब ये दाने थोड़े पकने लगेंगे और क्रैकल होने लगेंगे तब इसके अंदर थोड़ी सी हींग डाल देते हैं। मैंने बिल्कुल थोड़ी सी दो चुटकी भर हींग इसके अंदर डाली है। हींग डालने से इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और ये डाइजेशन में भी बहुत अच्छी रहती है। यहाँ पे मैंने करी लीव्स डाले हैं, कड़ी पत्ता डाले हैं। अगर आपके पास हैं तो ठीक है, नहीं है तो यहाँ पे आप धनिए का यूज़ भी कर सकते हैं। धनिए का यूज़ आपने बाद में करना है, अगर कड़ी पत्ता डालना है तो पहले डालिए। यहाँ पे अदरक और लहसुन की पेस्ट डाली है एक चम्मच। एक चम्मच अदरक और लहसुन की पेस्ट है। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप इसे थोड़ा थोड़ा चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब आपने इसे अच्छी तरह भून लेना है। थोड़ा सा जब इसमें आपको कलर दिखेगा तब इसके अंदर और सामान डालेंगे। इसके अंदर हमने सब्जियां डालनी है, जैसे भी आपके पास जो अवेलेबल सब्जियां हो। मेरे पास जैसे गाजर है, एक गाजर को मैंने बारीक चॉप कर लिया है। इसको अच्छी तरह भून लेंगे इसके साथ। गाजर थोड़ी सी भून चुकी है, बहुत ज़्यादा सब्जियों को हमने नहीं भूनना है, इनका कच्चापन इसके अंदर रहना चाहिए। अब इसके अंदर हम डाल लेंगे एक प्याज। एक प्याज बिल्कुल बारीक कट कर लिया है मैंने, इसे भी इसके अंदर डालकर थोड़ा सा भून लेते हैं। सब्जियों का अगर थोड़ा सा कच्चापन रहेगा, जो appe बनते हैं बहुत ज़्यादा tasty बनते हैं। बहुत ज़्यादा पकानी नहीं है सब्जियाँ आपने। अब इसके अंदर आप कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं, जैसे कॉर्न डाल सकते हैं। अब आप, मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च डाली है। जो भी सब्जियाँ अवेलेबल हैं वो डालिए। अगर आपके पास सब्जियाँ कम हैं तो कम डाल दीजिए। यहाँ पे मैंने तीन हरी मिर्च है, उनको अच्छी तरह कट कर लिया है। अब इसे भी इसके साथ थोड़ा सा भून लेंगे और बस हल्का सा भूनना है। जब सब्जियाँ थोड़ी भुन जाएँ तो इसके अंदर नमक डाल देते हैं। नमक वैसे हमने बैटर में भी डाला है, लेकिन इस सब्जियों में भी थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसको इसके साथ चला लेते हैं।
अब देखिए इसके अंदर मैं थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ। हल्दी हंड्रेड परसेंट ऑप्शनल है। अगर आपको अप्पों में थोड़ा सा कलर चाहिए येलो वाला तो आप डालिए, अगर नहीं चाहिए तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो यहाँ पे हल्दी भी भुन गई है अच्छी तरह। अब सब्जियाँ हमारी सारी रोस्ट हो चुकी हैं। अब हमने गैस को बंद कर देना है और ये जो पहले सूजी का मिश्रण है उसके अंदर हमने सब्जियों को डाल देना है। बाद में हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक करते हैं। इसको आप हल्का सा गर्म हो जब तब डाल दो, थोड़ा सा ठंडा कर लेना है पहले। अब हम इन्हें सभी को मिक्स करते हैं आपस में अच्छी तरह। अब सब्जियों को थोड़ा मिक्स करने के बाद मैंने दो चम्मच के करीब यहाँ पे पानी डाला है। पानी इसलिए डालना पड़ा है कि वो सब्जियाँ भी डल गई हैं और सूजी भी हमारी अच्छी फूल गई थी। दो चम्मच के करीब पानी डालना है और ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे, बस इतना ही लगेगा। यहाँ पे इसके अंदर मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल रही हूँ। यहाँ पे कटा हुआ हरा धनिया हमने डाल लिया है और इससे फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाता है। अब इसे भी हमने इसके साथ मिक्स कर लेना है बहुत अच्छी तरह। यहाँ पे अब हमने appe बनाने हैं तो इसके लिए हमें या तो फिर इनो डालनी है थोड़ी सी, या फिर आप इसके अंदर खाने वाला सोडा डाल सकते हो। एक चुटकी भर खाने का सोडा डाल दीजिए या फिर थोड़ी सी इनो डाल दीजिए तो ये बिल्कुल अच्छे फूल कर आते हैं। यहाँ पे मेरे पास इनो है, मैं एक चम्मच छोटे वाला भी, देखिए बिल्कुल छोटे वाला साइज़ का एक चम्मच इनो का मैंने लिया है और इसके अंदर डाल दिया है। अब इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। बस मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद जल्दी से फिर हमने appe बनाने शुरू करने हैं। appe पैन को आप थोड़ा सा गर्म होने के लिए रख दीजिए और मैंने पैन को रख दिया है गर्म होने के लिए और लो फ्लेम पे रखना है आपने पहले। और ये देखिए मैंने दो चम्मच करीब ऑयल लिया है, इसमें से भी बच जाएगा। दो चम्मच ऑयल लिए हैं मैंने, ब्रश के साथ इसको हल्का हल्का लगा देना है। अगर आपके पास ब्रश नहीं है तो पहले आप ठंडे पैन में हल्की सी उंगली से ऑयल लगा दें, उसके बाद फिर इसको गर्म होने के लिए रखें। अब हमने इसके अंदर मिक्सचर को डालना है। मिक्सचर आपने बहुत ज़्यादा भर के नहीं डालना है, एक चम्मच इसके अंदर लेवल तक डालेंगे, उसके बाद ये फूल कर ऊपर आ जाते हैं, काफ़ी फूल जाते हैं ये। अब हमने एक एक चम्मच सभी इन होल्स में डाल लेना है, इनकी जो कैविटी बनी हुई है सभी में डाल देते हैं और ये फिर अच्छी तरह आपने पहले लो फ्लेम पे रखना है, उसके बाद जब ये सारे डल जाएंगे फिर आप फ्लेम को मीडियम कर दीजिए। आपने इसे हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है, नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे। अब हम इसे ढक देते हैं दो मिनट के लिए। ढकने के बाद ये अंदर से स्टीम हो जाते हैं। आप देखिए दो मिनट हो चुके हैं और ये अंदर से अच्छी तरह पक चुके हैं। मैं एक आपको पलटी करके दिखाती हूँ। यहाँ पे आप चम्मच की हेल्प से, नाइफ़ की हेल्प से इसे पलटी करके देखिए, इसमें एक अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसके ऊपर हल्का हल्का ऑयल लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाना है, ज़्यादा ऑयल नहीं लगाते हैं। बिल्कुल ब्रशिंग करनी है आपने ऑयल की। सभी appe के ऊपर हम इस तरह हल्का हल्का ऑयल लगाकर इनको टर्न करेंगे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छा सा कलर ले लें। यहाँ पे हमने इनको फ्राई नहीं किया है बिल्कुल भी, देखिए हल्का सा ऑयल लगा कर पका लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा crispy बनते हैं और tasty तो बहुत ही ज़्यादा होते हैं ये। यहाँ पे जो appe बनते हैं वो कई तरह के बनते हैं, जैसे चावल के आटे के भी बनते हैं, यहाँ पे आलू के भी बनते हैं, सूजी के बनते हैं, बहुत तरह के appe बनते हैं। मैं आपको सभी धीरे धीरे बताऊँगी। आज हमने सूजी के बनाए हैं। तो ये बच्चों के लिए बहुत healthy ब्रेकफास्ट है। आप जैसे बच्चों को टिफ़िन पैक करके दे रहे हैं तो आप इनको बनाकर दे सकते हैं बच्चों के लिए, उनको पसंद आएंगे बहुत ज़्यादा। तो इन्हें फिर हम दोबारा से ढक देते हैं।
दो मिनट के लिए बस ढकना है, उसके बाद ये रेडी हो जाएंगे। अब देखिए दो मिनट हो चुके हैं, appe हमारे दूसरी साइड से भी बहुत अच्छा कलर ले चुके हैं। अभी आपने इसे एक दो बार इस तरह पलटी करते हुए दोनों साइड से अच्छा crispy कर लेना है। उसके बाद हम इसे निकाल लेंगे प्लेट में, हम इन्हें सर्व करेंगे फिर। ये लीजिए मेरे appe बहुत अच्छे बन चुके हैं। अब मैं इन्हें निकाल लेती हूँ। आप देखिए इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं है, ऑयल बहुत ही कम हमने डाला था, वो ओनली पैन को इसलिए डाला था कि पैन को ये चिपके ना। वैसे मेरे वाला जो पैन है वो नॉन स्टिक है, तो मैं इसको बिना ऑयल के भी बना सकती थी, लेकिन प्रोसेस बताना था आपको, इसलिए मैंने हल्का हल्का ऑयल यहाँ पे लगाया है। तो आप इन सभी अप्पों को निकाल लीजिए। सेकंड बैच को भी आप इसी तरह डाल दीजिए। जितने appe आपने बनाने हैं उसी तरह सेम इसी प्रोसेस से आप बनाइए। मेरे पास अभी मिक्सचर थोड़ा कम है इस सेकंड वाले के लिए, यहाँ पे मैं थोड़े कम डालूंगी और इन्हें इसी तरह सेम पका लूँगी। तो लीजिए देखिए हमारे appe बनकर रेडी हो गए हैं। देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं, खाने में बहुत ज़्यादा tasty हैं। और मैं आपको एक पीस तोड़ कर दिखाती हूँ। आप देखिए बाहर से बहुत ज़्यादा crispy हैं और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट हैं, जैसे हमारा ढोकला होता है उस तरह के ये बने हैं। बहुत ज़्यादा यमी हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। एक बाइट आपके लिए है, आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को दबा लीजिए ताकि नए नोटिफिकेशन सारे आपके पास आएँ। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.